राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद तीन और चार तारीख को कानपुर में होंगे। चार जून को मर्चेंट चैम्बर के 90 साल पूरे होने पर पर आयोजित होने वाले कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। प्रशासनिक अधिकारियों ने तैयारियां तेज कर दी हैं और लगातार अधिकारी सड़कों पर उतरकर कार्यक्रम कर रहे हैं। रामनाथ कोविंद के आगमन में लगभग एम्बुलेंस या किसी भी तरह के इमरजेंसी वाहन के लिए भी व्यवस्था की गई है। सभी अधिकारी सर्किट हाउस, चकेरी, एयरपोर्ट और मर्चेंट चैम्बर की तैयारियां पूरी करने में जुटे हुए हैं। आपको बता दें, राष्ट्रपति तीन जून को कानपुर जाएंगे। कानपुर में कुछ लोगों से मुलाकात के बाद कार्यक्रम में शिरकत करेंगे।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद चार जून को कानपुर में होंगे, उसको लेकर प्रशासनिक अमले ने पूरी तैयारियां कर ली हैं। इस वक्त हमारे साथ जिलाधिकारी नेहा शर्मा है, उनसे भी बात करेंगे। मैम, क्या कुछ तैयारियां की गई हैं? तीन तारीख को राष्ट्रपति कानपुर आ जाएंगे, उसके बाद चार जून को मर्चेंट चैम्बर में कार्यक्रम है।
जी, महामहिम की विज़िट जो है कानपुर नगर में, उसको लेकर के सभी तैयारियां हम लोग कर रहे हैं। कई विभाग इसमें जो हैं वो जुटे हुए हैं, because जो रोड मूवमेंट है, जो रूट का व्यवस्थापन है, इसके अतिरिक्त साफ सफाई व्यवस्था, रेफरल हॉस्पिटल, सेफ हाउस, इन सभी व्यवस्थाओं को देखना है। आ, क्योंकि कोविड प्रोटोकॉल भी अभी चल रहा है तो कोविड हेल्प डेस्क भी हम लोग जगह जगह पर लगा रहे हैं और एंटीजन टेस्ट इत्यादि जो क्लोज प्रॉक्सिमिटी में लोग जाने उनके R T P C R test होने हैं, इस पर भी पूरी कार्रवाई चल रही है। तो हम लोग लगातार सभी विभागों से समन्वय बनाए हुए हैं और एक बहुत ही स्मूथ और इंसिडेंट फ्री विजिट जो है उसको कराने के लिए प्रतिबद्ध हैं।
मैम, एक क्वेश्चन आएगा, पिछली बार जब राष्ट्रपति जी कानपुर आए थे तो ट्रैफिक में एक ऐसी घटना घटित हो गई थी कि एक महिला की डेथ हो गई थी, जब वो आए थे तो रोका गया था ट्रैफिक, तो इस बार उसके लिए कुछ अलग से व्यवस्था की गई है?
किसी भी विजिट पे कोई भी आ, कोई भी चूक ना हो, इसको इंश्योर किया जाता है हर लेवल पर। इसीलिए बार बार ड्राई रन और काफ़ी रिहर्सल्स होती हैं। जो पब्लिक के रूट डाइवर्जन्स हैं उसको भी हम वाइडली पब्लिसाइज़ कर रहे हैं दो दिन से, जहाँ पे डाइवर्जन्स लगाए जाएंगे उनके लिए, ताकि एक वैकल्पिक व्यवस्था ज़रूर उपलब्ध हो, किसी को भी किसी दशा में किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो।
तो ये थी हमारे साथ जिलाधिकारी नेहा शर्मा, जिन्होंने बताया कि क्या कुछ व्यवस्थाएं की गई हैं, तैयारियां लगभग लगभग हो चुकी हैं, थोड़ी बहुत हैं वो होने वाली हैं। वीडियो निर्मिशा के साथ अपना शुक्ला, JMD news, कानपुर।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate J M D news flash.